हेलो नमस्कार, खमा गणित, जय श्री राम। Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो मेरे लाडलो प्यारे बच्चों, आपके आने वाली एग्जाम bstc 2023 की, उसके लिए हम आज आप लोगों के लिए 50 बड़े ही बेहतरीन क्वेश्चन लेकर आए हैं जो हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और अब की बार डायरेक्ट छप जाएंगे। तो ध्यानपूर्वक क्लास को देखिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों ने मैं 50 में से 40 क्वेश्चनों का आंसर सही दे दिया तो यकीन मानिए आपकी तैयारी मजबूत है और अब की बार पेपर की खोपड़ी में छेद करके आओगे। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। देखिए क्या कहता है, टोंक शहर किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? टोंक शहर किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? घग्गर, चंबल, लूनी, बनास। तो लाडले बच्चों, ये बनास नदी के किनारे पर बसा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को राइट आंसर कर लेना है। जो टोंक शहर नवाबों के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप लोगों को कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से किस स्थान पर इंदिरा गांधी नहर परियोजना में पेयजल नहीं पहुंचाया जाता? बीकानेर, जोधपुर, पाली या बाड़मेर। पेयजल जो नहीं पहुंचाया जाता है, ठीक है, इसका आंसर देख लेना है, इसका पाली राइट आंसर होगा। और हाँ लाडलो, पाली देखिए सोजत पाली कहाँ पर है? सोजत की जो मेहंदी है ना वो घनी फेवरेट है, ठीक है, मतलब प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राजपूत राजवंश पर बिजौलिया अभिलेख प्रकाश डालता है? चौहान होगा, प्रतिहार होगा, राठौड़ होगा, कछवा होगा। किस राजपूत, देखिए राजपूत राजवंश पर बिजौलिया अभिलेख क्या डालता है? प्रकाश डालता है। तो देखिए वो होगा आपका Chauhan. Option number A right answer होगा आपका चौहान। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की एक नदी अंत प्रवाह प्रणाली के अंतर्गत नहीं आती? बताओ जल्दी, अंत प्रवाह प्रणाली के अंतर्गत नहीं आती है। काकनी, कातली, पार्वती या घग्गर। आंसर क्या होगा? Option number C right answer होगा आपका Parvati is the right answer. अगला देखिएगा, वंश भास्कर का लेखक कार्य निम्नलिखित में से कहाँ के शासकों के आदेश पर किया गया था? कोटा होगा, जयपुर होगा, बूंदी होगा या बीकानेर होगा? बताओ जल्दी जल्दी। वंश भास्कर का लेखन कार्य निम्नलिखित में से कहाँ के शासकों के आदेश पर किया गया? ठीक है, तो ये राइट आंसर होगा आपका बूंदी, जिसके अंदर 84 खंभों की क्या लाडलो छतरी भी है, ठीक है, 84 खंभों की छतरी भी है, ठीक है। कोटा के अंदर एक विशालकाय मेला लगता है जो दशहरा का मेला लगता है, ये भी आप लोगों को छाप लेना है। अगला देखिए, वह झील जिसका निर्माण पृथ्वीराज चौहान के दादा अन्ना जी ने सन 1135 में कराया था। बताओ भाई कौन थी? अन्ना जी ने सन 1135 में कराया था। आना सागर झील का, फाय सागर का, पुष्कर का या हो जाएगा आपका फूल सागर का। अरे लाडलो, आना सागर यह अजमेर के अंदर ही पड़ती है और अजमेर की स्थापना कहाँ होती है? ये 1113 ईस्वी के अंदर होती है, अजय राज के जरिए इसकी स्थापना हुई थी। अगला देखिए, बौद्ध धर्म से संबंधित पुरातात्विक अवशेष कहाँ मिले हैं? बताओ लाडलो, बौद्ध धर्म से संबंधित जो पुरातात्विक अवशेष मिले हैं कहाँ पर मिले हैं? बैराठ में, नगर में, नलियासर सांबर में या कालीबंगा के अंदर? जल्दी बताओ, कमेंट करो, तो सबको पता होना चाहिए। बैराठ ये कहाँ पर पड़ता है? जयपुर के अंदर पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेना है, ये देखिएगा, भीलवाड़ा जिले की डॉट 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 नदी पर बागोर स्थित है। लूनी होगी, कोठारी होगी, बनास होगी, चंबल होगी। बताओ बताओ जल्दी। भीलवाड़ा जिले की डॉट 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 नदी पर जो बागोर स्थित है, बताओ जल्दी। तो देखिए Kothari, option number B right answer होगा आपका कोठारी। और आप लोगों के कमेंट बहुत कम आ रहे हैं यार, देख लो जल्दी। चलिए देखिए, अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान की नदी प्रणालियों का सही आरोही क्रम बताना है। अपवाह, देखिए अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से ना, देखिए नदी प्रणालियों का क्या बताना, सही आरोही क्रम, मतलब छोटा बड़ा बड़ा है। चलिए इसका आंसर क्या होगा? बनास होगा, फिर लूनी, फिर चंबल और फिर माही। बिल्कुल सही लेख लेना है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ, उससे पहले हम बता देते हैं कि ये व्हाट्सएप नंबर है, जल्दी से जल्दी जुड़ जाओ, अभी मौका है, इस मौका को आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। देखिए सतलज होगा, रावी होगा, चनाब होगा, ब्यास होगा। इसका answer Sutlej, option number A right answer होगा आपका सतलज। अगला क्वेश्चन देखो, लूनी नदी की सहायक नदी नहीं है, बताओ जल्दी जल्दी। लूनी नदी की जो सहायक नदी नहीं होगी, जोजरी होगा, सुकड़ी होगा या लूहनिया होगा या मेडा होगा, बताओ बताओ जल्दी। देखिए लूनी नदी की सहायक मेडा राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही कर लेना है। अगला देखिएगा, गजब गजब के क्वेश्चन है भाई, गजब गजब के, चूक मत जाना और छोड़ मत जाना। चलो, कुंभलगढ़ शिलालेख को कितनी शिलाओं पर खुदवाया गया है? तीन, पांच, सात या नौ? कुंभलगढ़ के बारे में बताओ, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? देखिए पांच इज द राइट आंसर होगा आपका, ऑप्शन नंबर पांच इज द करेक्ट आंसर. अगला देखो, राजस्थान की इनमें से कौन सी नदी देखिए अरावली श्रेणी की खमनोर पहाड़ियों से निकलती है? बनास नदी, लूनी नदी, काली सिंध नदी या चंबल नदी? बताओ जल्दी जल्दी। इसका आंसर क्या होगा? Banas, option number A right answer होगा आपका बनास। अगला देखो, अरे ये तो मिलाने वाला क्वेश्चन आ गया लाडलो, देखो चलो कोई बात नहीं। सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिएगा और सूची के नीचे दिए गए कूटों को सही उत्तर का चयन कीजिएगा, है ना। ये लेखक हैं और सूची ग्रंथ हैं, ठीक है। करनी दान का संबंध किससे होगा लाडलो बच्चों, है बताओ बताओ, अरे बता दो रे जल्दी जल्दी, हम आपको पहले क्वेश्चन दिखा देते हैं, ठीक है। तो देखिए आप लोगों ने देख लिया, चलो तो ठीक है। आओ देखो, करनी दान का संबंध कैसे हो जाएगा? देखिए सूरज प्रकाश से होगा। देखिए दौलत विजय का संबंध खुमान रासो से होगा, पद्मनाभ का हो जाएगा कन्नड़ देव से, और जगजीवन भट्ट का होगा आपका अजित उदय से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लें, बिल्कुल देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? बताओ। जिला, झील और जिला के बारे में जो सुमेलित नहीं होगी उसके बारे में बताना। देखो पचपंद्रा झील, अरे पहला ही क्वेश्चन सही है, क्योंकि पचपंद्रा कहाँ पर है गुरुजी? ये बाड़मेर के अंदर है, सबको पता है बिल्कुल, लेकिन नागौर के अंदर नहीं है, क्योंकि डेवर झील तो उदयपुर में है ही है, गैब सागर झील डूंगरपुर में है ही है, देखिए तालाब शाही धौलपुर के अंदर है, ठीक है। Option number A right answer आपका हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस उत्खनन स्थल से चांदी की मुद्रा पच, जो कि क्या आपका पंचमार्क प्राप्त हुई है? कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर या बैराठ। राइट आंसर देख लो भाई, option number D right answer होगा आपका, Bairat is the correct answer होगा आपका, ऑप्शन नंबर डी बैराठ है जो। अगला देखो, चंबल घाटी परियोजना पर निम्न में से दो बांध राजस्थान में हैं, बताओ वो कौन कौन से होंगे? देखिए जवाहर सागर बांध एवं राणा प्रताप सागर बांध, या भाखड़ा बांध एवं जवाहर सागर बांध, या गांधी सागर बांध, या बजाज सागर बांध, या कोटा बैराज, या हो जाएगा आपका गांधी सागर बांध है। बताओ बताओ जल्दी जल्दी बताओ सभी। इसका आंसर होगा आपका जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर, ठीक है, option number A right answer होगा। अगला देखिएगा, वह झील जिस पर प्रसिद्ध टोड रॉक है, बताओ टोड रॉक है प्रसिद्ध, राजसमंद झील होगा, बालसमंद झील होगा, नक्की झील होगा, कोलायत बीकानेर, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? नक्की, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा आपका, Nakki is the right answer. अगला देखेगा, गैब सागर झील स्थित है, बताओ बताओ जल्दी, उदयपुर में, राजसमंद में, जोधपुर में या डूंगरपुर में? गैब सागर झील कहाँ पर है ये बता दो भाई, जल्दी जल्दी बताइएगा। ये गैब सागर कहाँ पर होगी? ये डूंगरपुर के अंदर होगी ना, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा आपका, डूंगरपुर है जो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीस हो गए भाई, और कमेंट करते रहो, मैंने क्या कहा, और छोड़ के जाने से पहले ये चीज जरूर ध्यान रखो, अभी मौका है, ठीक है। चलिए, किस सभ्यता के मिट्टी के बर्तनों पर रोमन एम्पोरा था? मंडोर, नागर, नाडोल, भीनमाल। इसका आंसर देख लेना, देखिए भीनमाल, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा आपका, भीनमाल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी परंपरागत जल संरक्षण विधि नदी नहीं है? नाड़ी होगा, खड़ीन होगा, तालाब होगा, टोबा होगा। बताओ बताओ जल्दी लाडलो, कौन सी परंपरागत जल संरक्षण विधि नहीं है? इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी तालाब, बिल्कुल राइट आंसर होगा तालाब। एक क्वेश्चन और बनता है कि देखिए सबसे ज्यादा तालाबों एवं नलकूपों से सिंचाई कहाँ पर होती है, कमेंट करके बताओ। किशोर सागर झील तालाब कहाँ पर स्थित है? किशोर सागर कोटा में, बूंदी में, उदयपुर में, किशनगढ़ में। किशोर सागर कहाँ पर है? ये कोटा के अंदर पड़ेगी आपकी, किशोर मतलब कोटा, किशोर मतलब कोटा, ठीक है। अगला देखो, तालाब शाही धौलपुर का निर्माण जहांगीर के किस देखिए मनसबदार ने करवाया था? जलाल खां, अमीर खां, सुलह खां या हो जाएगा आपका हामिद खां, ठीक है। इसका आंसर देख लो, देखिए आपका सुलह खां, इसका बिल्कुल सही होगा option number C right answer होगा आपका सुलह खां। अगला क्वेश्चन देखिए, आईजीएनजी की लिफ्ट नहरों में सबसे लंबी लिफ्ट नहर है, करनी सिंह होगी, वीर तेजाजी होगी, जयनारायण व्यास होगी, कंवर सेन होगी। बताओ भाई जल्दी जल्दी, इसका आंसर क्या होगा आपका? Kanwar Sen is the right answer होगा आपका, option number D Kanwar Sen. अगला क्वेश्चन देखो, कवि राज श्यामलाल दास द्वारा प्रसिद्ध इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है? वंश भास्कर, वीर विनोद, यह हो जाएगा आपका मेवाड़ राज का इतिहास, सूरज प्रकाश। बताओ जल्दी जल्दी, 26 का आंसर देख लो, ऑप्शन नंबर बी वीर विनोद, आप लोगों को राइट आंसर कर लेना है वीर विनोद। अगला देखो, कोलायत लिफ्ट नहर का नया नाम क्या है? बताओ बताओ जल्दी जल्दी। कोलायत लिफ्ट नहर का नया नाम बताओ जल्दी, 27 का। इसका आंसर होगा आपका डॉक्टर करनी सिंह लिफ्ट नहर। क्या होगा? डॉक्टर करनी सिंह लिफ्ट नहर। अगला देखो, देखिए मगरा कहते हैं, बताओ बताओ जल्दी बताओ आप लोग, आप लोग ही बताओ क्योंकि मगरा कहते हैं किसे कहते हैं भाई मगरा? अरे लाडलो, उदयपुर के उत्तर पश्चिम में स्थित कम ऊंची पहाड़ियां, उनको क्या कहा जाता है? मगरा कहा जाता है। लिख लेना है, ठीक है। चलो अगला देखिए, माही बजाज सागर बांध निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, कोटा या जालोर? माही बजाज सागर बांध निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? बताओ जल्दी जल्दी। बांसवाड़ा बिल्कुल सही होगा आपका। माही बजाज सागर बांध कहाँ होगा? बांसवाड़ा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, राजस्थान में झीलों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम पहचानिए, जल्दी जल्दी बताओ। राजस्थान में झीलों का देखिए पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम बताओ, है ना। इसका आंसर होगा आपका पचपंद्रा, कायलाना, बालसमंद और राजसमंद, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को लगा लेना है। अगला देखिएगा जो देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना में कुल कितनी लिफ्ट नहर बनाई गई है? बताओ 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 जल्दी जल्दी बताओ। इंदिरा गांधी नहर परियोजना के अंदर सात, चार, पाँच आ जाएगा आपका दो। बताओ जल्दी बताओ लाडलो है। इसका आंसर क्या होगा? Option number A right answer होगा आपका सात, इज द करेक्ट आंसर होगा आपका सात। अगला क्वेश्चन देखिए, बालाथल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जल्दी बताओ भाई बालाथल के बारे में। राजसमंद, उदयपुर, सीकर या टोंक? बाला बालाथल के बारे में बताओ। इसका उदयपुर राइट आंसर होगा, जिसे हम झीलों के नाम से जाने देते हैं, झीलों की नगरी उदयपुर है। चलिए अगला देखिएगा, राजस्थान के अंत प्रवाह अपवाह तंत्र में कौन सी नदी सम्मिलित नहीं है? पश्चिमी बनास, रूपारेल, साबी होगा या काकनी नदी होगा, ठीक है। थर्टी फोर का आंसर देख लेना आपका, पश्चिमी Banas is the right answer होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखिएगा, देखिए आईलैंड रिपोर्ट होटल किस झील में स्थित है? बताओ भाई। जयसमंद होगा, राजसमंद होगा, फतेह सागर होगा या नक्की हो जाएगा? जल्दी बताओ जल्दी जल्दी। इसका आंसर क्या होगा? देखिए आपका Jaisamand is the right answer होगा आपका option number A, Jaisamand is the correct answer. अगला देख लें, बिल्कुल देखेंगे और आपको बताना, ये मिलान करने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। और ये जरूर बताना पचास में से चालीस हुए कि नहीं हुए, मतलब नहीं हुए जब भी आपके पचास में से चालीस क्वेश्चन सही हो जाए, Sanskar Classes वाले क्वेश्चन अगर पचास में से चालीस सही हो जाए ना, यकीन मानिए आपकी विजय निश्चित है। इसका आंसर देखो, राणा प्रताप सागर बांध। देखो सबसे पहले देखो आपका जवाहर सागर बांध का संबंध किससे होगा ये देख लेना आप लोगों को, ठीक है। जवाहर सागर बांध का देखिए बी ए डी सी आए, चलो हम दिखा देते हैं। पहले में बी, फिर ए, फिर डी और फिर सी, मतलब जवाहर सागर का कोटा से होगा, राणा प्रताप सागर का चित्तौड़गढ़ से, उम्मेद सागर का भीलवाड़ा से, माही बजाज बांध हो जाएगा आपका बांसवाड़ा से, ठीक है। अगला देखो, गिलुंड सभ्यता के अवशेष किस युग के हैं? देखिए तांबा प्रस्तर युग, लोह युग होगा, प्रस्तर युग होगा या मृदभांड युग होगा? बताओ थर्टी सेवन का। इसे तांबा प्रस्तर युग option number A right answer होगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसे मरुगंगा कहा जाता है? बताओ लाडलो, मरुगंगा किसे कहा जाता है?
इंदिरा गांधी नहर परियोजना, यह हो जाएगा आपका मरु क्षेत्र विकास कार्यक्रम, या नर्मदा नहर परियोजना, यह हो जाएगा आपका देखिए सवंती क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ठीक है। 38 का देख लेना है। Option number B right answer होगा आपका, देखिए मरु क्षेत्र विकास कार्यक्रम इज द राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए कहाँ के अवशेषों से यह पता चलता है कि विश्व विख्यात सैदव सभ्यता का राजस्थान में विकास हुआ है? कालीबंगा में, रंगमहल में, पीलीबंगा में, उपयुक्त सभी। बताओ बताओ जल्दी, इसका आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी। Option number D is the right answer होगा आपका, उपयुक्त सभी, जो आप लोगों ने आंसर दे दिया है। अच्छा, अब तो आप अच्छा करने लग रहे हैं। फिर मिलान वाला क्वेश्चन आ गया है आपके, तो आपको हारना नहीं है, मैं आपको बता ही देता हूँ। चलो आए, ये देखिएगा, ये तो गजब का क्वेश्चन है यार है। अरे लाडलो देखो, अजीत सागर झुंझुनू, देखिए माधो सागर दौसा, उर्मिला सागर भीलवाड़ा और सेवर भरतपुर है। अरे सेवर भरतपुर के अंदर क्या भाई, सरसों अनुसंधान केंद्र है, ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना। राजस्थान में माही नदी निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा बनाती है? बताओ भाई, माही नदी किस जिले की बनाती है? आंसर देख लेना है, इसका आंसर क्या होगा? ये डूंगरपुर और बांसवाड़ा की। किसकी? डूंगरपुर के अंदर तो डूंगर ही डूंगर है। अगला देखिएगा, देखिए प्रोफेसर एच डी सांकलिया के निर्देश में जिस सभ्यता का स्थल उत्खनन हुआ है वह कौन सी है? कालीबंगा या आहड़, गणेश्वर या बैराठ? बयालीस का देख लो, option number B Ahar, option number right answer होगा आपका आहड़। अगला देखिए, गजब का क्वेश्चन है, लगा लो मोस्ट। देखिए गणेश्वर सभ्यता किस काल से संबंधित है? हड़प्पा काल, यो युग, ताम्र कांस्य युग होगा आपका पूरा पाषाण। गणेश्वर सभ्यता के बारे में देखो ऑप्शन नंबर सी, देखिए इसका हो जाएगा ताम्र कांस्य युग, option number C is the right answer. अगला देखो, हर क्वेश्चन में जान डाल रखी है। पांचना बांध किस जिले में स्थित है? धौलपुर में, करौली में, सवाई माधोपुर में, झालावाड़ में। पांचना बांध कहाँ पर है भाई, जल्दी जल्दी बताओ। ये करौली के अंदर होगा। कहाँ पर होगा? Karauli is the right answer होगा आपका। पांचना बांध कहाँ पर है? करौली, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही हो गया। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले में, किस जिले में आहड़ संस्कृति के अवशेष मिले हैं? बताओ भाई। चित्तौड़गढ़ में, बांसवाड़ा में, उदयपुर में, राजसमंद में। आहड़ संस्कृति के जो अवशेष मिले हैं ना, इसका आंसर देख लेना, Udaipur is the right answer होगा आपका, ऑप्शन नंबर सी उदयपुर, ठीक है। अगला देखें, बिल्कुल देखेंगे। ताल छापर बांध के जिले में, ओहो ताल छापर है चूरू, पाली, सीकर या दौसा, सबको पता होना चाहिए। ये चूरू के अंदर है, यहाँ पर आपके काले हिरण घने पाए जाते हैं, समझे। चलो तो चलो अगला चले, चलिए किस जिले में नारायण सागर बांध स्थित है? बताओ। नारायण सागर बांध सीकर में, अजमेर में, कोटा में या उदयपुर में? नारायण सागर के बारे में बताना, नारायण है ना, नारायण सागर बांध कहाँ पर है? ये देखो, ये आपका अजमेर के अंदर है, लगा लेना ऑप्शन नंबर ए बी, जो कि क्या है, राजस्थान का हृदय भी कहलाता है। अगला देखो, निम्नलिखित में से कौन से स्थल को धूलकोट भी कहा जाता है? ओहो हो, धूलकोट बताओ कौन से स्थल को कहा जाता है? विराटनगर, आहड़, कालीबंगा या पीलीबंगा?
आप लोगों ने तो आंसर बताया है नहीं है, आहड़ हम ही बता देते हैं आपको, आहड़ है ना, आहड़ इज द राइट आंसर होगा आपको, ऑप्शन नंबर बी आहड़ होगा। अगला देखिएगा जो राजस्थान के किस नदी को नट नदी के नाम से भी जाना जाता है? घग्गर, लूनी, कातली या हो जाएगा आपका बनास। नट नदी के नाम से जाना जाता है घग्गर, ऑप्शन नंबर ए लगा लेना है आप लोगों को, Ghaggar is the right answer, ठीक है। अब आपका लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, उम्मीद करूंगा कि आप लोग सही बताओगे। राजस्थान के किस जिले में भारत दरी स्थित है? फॉय सागर, फतेह सागर, आना सागर या डेवर है? राजस्थान के किस जिले में भारत दरी स्थित है? इसका आंसर क्या होगा आपका? आना सागर। देखो ऑप्शन नंबर सी अजमेर के अंदर है। अब ये आप लोगों का क्वेश्चन है, इसको कमेंट सेशन में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख खारे पानी की झील लूनी बेनिस में स्थित है? नक्की, सीली सेठ, तलवाड़ा या पचपंद्रा? इसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेशन में जरूर बताना है। और हाँ, ये डेली के डेली आप लोगों के लिए 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाते हैं। जिस दिन आप लोगों ने चार पचास में से 40 क्वेश्चन कर लिए, ये हमारे वाले Sanskar Classes वाले, यकीन मानिए उस दिन आपका सिलेक्शन श्योर है यार, ठीक है। और हाँ, दूसरी बात ये है कि इसका आंसर का कमेंट सेशन में बताना है। और ये डेली आपकी 7 बजे हो जाती है लाइव चालू हो जो, ठीक है, तो इसमें जरूर देखा करें। और सुबह 7 बजे वाली को भी आप लोग जरूर देखा करें, ठीक है। अब अपनी लाइव क्लास चलेगी तो उसमें जुड़ जाना है। तो थैंक यू, धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाना, बहुत मेहनत लगती है। शुक्रिया।